वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free TELEGRAM चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, तो हिंदी के छठवें टेस्ट में आप सभी का स्वागत है। पाँच टेस्ट मैं करा चुका हूँ, मतलब 300 क्वेश्चन आप लोग कर चुके हो। 300 में कितने सही हुए ये आप खुद एनालिसिस करो, आपकी हिंदी की तैयारी कैसी चल रही है। छः स्लॉट आते हैं, मतलब जैसे तत्सम तद्भव, पर्यायवाची, विशेषण विशेष, अशुद्धि वर्तनी, ठीक है। अब इसमें आप फिल्टर करो कि छः सेक्शन में सबसे स्ट्रॉन्ग क्या है, सबसे वीक क्या है, ठीक। स्ट्रॉन्ग को ये नहीं है छोड़ देना है, रिवाइज करते रहना है, पर कम करना है। जो वीक है उस पर ज़्यादा फोकस करके उसको और अच्छा करना है, ठीक है। साठ में पचपन प्लस अगर हिंदी में कर लिए तो prelims क्लियर करने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि यही मेंस में भी आएँगे। इसमें तो चलो एमसीक्यू में दिख जाएगा, स्टक कर जाता है, मेंस में लिखना पड़ता है, ठीक है। तो मेंस में बस आपका पर्यायवाची हट जाता है, बाकी पांचों आते हैं ना। तो थोड़ा उस हिसाब से अपने आप को क्या करिए, एनालिसिस जरूर करते रहिए। चलिए पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है ये बताना है, ठीक है। गरम, नरक, तीर्थ और नरक। दोस्तों जी हाँ, बी और डी दो बार हो गया है, रिपीट है, नरक है ना। तो बताइए गरम, नरक, तीर्थ, तीन में ही बताइए कौन सा तत्सम है। तो दोस्तों बिल्कुल तत्सम शब्द जो है इनमें से तीर्थ है, क्योंकि तीर्थ का तत्व होता है तीर्थ। क्या होता है? तीर्थ, ठीक है। तो आप देखिए इसमें एक नंबर आपको मिला या नहीं मिला। चलिए अंगीठी का तत्सम शब्द बताना है दोस्तों। चार ऑप्शन में अगिका, अग्निका, अनिष्ठिका, अग्निष्ठिका या अग्निष्ठिकी, ठीक है। ये दोस्तों बताइए। वीडियो को फिर से मैं बता दूं कैसे टेस्ट अटेम्प्ट करना है। आया, पॉज किया, चार क्वेश्चन दिखे, पेन कॉपी में उसका आंसर लिखा, फिर मैंने बताया, टिक करा। सीरियस होके बैठोगे, तैयारी करोगे, तभी टेस्ट देने का मजा आएगा, है ना। ऐसे नहीं मजा आएगा। अपने आप को चेक भी करो ना, धोखेबाजी अपने आप से ही करोगे तो कैसे चलेगा। दुनिया को धोखा दे सकते हो, खुद को धोखा नहीं दे सकते ना। खुद को धोखा दोगे तो यार फिर वही तैयारी में ही जीवन बीत जाएगा, है ना, कभी चेयर पे बैठने को नहीं मिलेगा। तो सी बिल्कुल दोस्तों सही लिखा है, अग्निष्ठिका हो जाएगा इसका आंसर। चलिए दोस्तों तीसरा ट्राई करिए, हल्दी का तत्सम रूप क्या है ये बताना है। हल्दी का तत्सम रूप, हरिद्री, हरिद्रा, हल्दिका या हरिद्रिका। बताइए दोस्तों हल्दी का तत्सम रूप क्या होगा।
जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही कह रहे हो आप, हल्दी का तत्सम हरिद्रा होता है। क्या होता है? हरिद्रा होता है, तो इसका बी हो जाएगा। नवा दोस्तों बहुत ज्यादा आसान है, गेहूं को तत्सम में क्या कहते हैं? गोधूम, गोंधूम, गोधुम या गोहूं, क्या कहते हैं गेहूं को? तो ये भी आपने तुरंत स्टक कर गया होगा, गेहूं का तत्सम गोधूम, ठीक है। चार में क्या चार नंबर ठोक पाए आप, ये जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों तीसरा ट्राई करिए, कौन सा तद्भव है ये बताना है, बहुत आसान है, इससे पहले वाले टेस्ट में भी आया था ये, ठीक है, तो रिपीटेड है, आराम से कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों 20-25 नंबर तो हर कोई ला रहा होगा, इतना मैं सोच रहा हूँ कि इतने तो सब लोग कर ही रहे होंगे एटलीस्ट। कौन सा तद्भव है दोस्तों? दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर, सूरज। जी हाँ दोस्तों, सूरज तद्भव है, बाकी ये सब सूर्य के हैं, पर्यायवाची भी है और ये तत्सम है। चौथे में कौन सा तत्सम नहीं है? आंख, नयन, नेत्र और नग्न। बताइए दोस्तों, ये भी आसान है दोस्तों, कौन सा तत्सम नहीं है? आंख तत्सम नहीं है क्योंकि ये तद्भव है, आंख का अच्छी होता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए पांचवा भी आसान है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है ये बताना है। कान, जीभ, मुख या दांत, इनमें से कौन सा तत्सम है, ठीक है, ये बताना है। जी दोस्तों बिल्कुल, मुख में कहते हैं मुख से खाओ, है ना, तो सी सही है इसका, ध्यान रखिएगा। चलिए दसवां ट्राई करिए, खंडहर का तत्सम क्या होता है ये बताना है। खंडहर का, खंडहर, खंडग्रह, खंडगर या खंडहर, बताइए दोस्तों। जी हाँ, खंडहर का होता है खंडग्रह। दोस्तों एक चीज है, तत्सम तद्भव रिपीट बहुत होते हैं और इन्हीं में से मिलेंगे आपको, आसान आते हैं। सबसे मुश्किल लोगों को जो होती है, जैसा मैंने ऑब्जर्व करा, विशेषण विशेष में होती है सबसे ज्यादा, और अशुद्धियों में भी कई बार वो मार खा जाते हैं, तो इन दो पे आप ज्यादा फोकस करिए, है ना। बाकी तत्सम सबसे देखिए, अगर आप हायरार्की बनाएंगे ना तो विशेषण विशेष टफ है, फिर लोगों को जो टफ लगता है अशुद्धि, ठीक है, फिर आता है तत्सम तद्भव, पर्यायवाची, अंत में विलोम, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लोग कर ही लेते हैं अमूमन, है ना, तो ये आसान है। चलिए चलिए दोस्तों, इसमें अब विशेषण विशेष शुरू हो गया है। दस तत्सम तद्भव में कितने नंबर आए ये जरूर देख लीजिएगा। वह श्रेष्ठ उपासक है, ठीक है, बोल देना वह श्रेष्ठ उपासक है, इसमें विशेष क्या है, ठीक है, पहचानिए दोस्तों, वह श्रेष्ठ उपासक या है, इनमें से कौन सा विशेष है? सो दोस्तों उपासक इसमें विशेष है, अगर विशेषण पूछ ले तो श्रेष्ठ जो है वो विशेषण है, क्योंकि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता जो बताता है वो विशेषण होता है। तो वह श्रेष्ठ उपासक है ना, कैसा उपासक है? श्रेष्ठ, उसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है। चलिए दोस्तों छठा ट्राई करते हैं, क्योंकि पांचवा कर चुके हैं हम लोग। कौन सा शब्द तद्भव है कह रहा है? मधुप, मधुकर, गोसाई या अष्टाध्यायी। अभी तत्सम तद्भव खत्म नहीं हुए, अभी दो और बचे थे, सॉरी। कौन सा शब्द तद्भव है बताइए दोस्तों, मधुप, मधुकर, गोसाई या अष्टाध्यायी। जी हाँ दोस्तों, गोसाई जो है ये तद्भव है। ये क्या है? तद्भव है, क्योंकि इसका तत्सम होता है गोस्वामी। क्या होता है? गोस्वामी। बताइए, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए, श्रृंगार का तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होगा, ठीक है। मतलब श्रृंगार कह रहा है एक तद्भव है, तत्सम क्या होगा श्रृंगार का? श्रृंगार, श्रृंगार, श्रृंगार या श्रृंगार। पढ़ने में सेम ही लगेंगे आपको, वर्तनी में बस गड़बड़ होगी। बताइए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो इसका श्रृंगार होगा, आधा श्र लग के नीचे वो लग जाएगा, ठीक है, हलन जो इसको बोलते हैं, तो डी हो जाएगा इसका दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको, श्रृंगार हो जाएगा ये। पढ़ने में देखिए अब सेम ही लगेगा, बट वर्तनियों में गड़बड़ रहती है, ठीक है। चलिए बारहवां ट्राई करिए। भले और महान लोग उचित और संयमित बर्ताव करते हैं, ठीक है। जो भले और महान लोग होते हैं ना, वो अक्सर लोगों को नीचा नहीं दिखाते हैं, वो लोगों से अच्छा व्यवहार करते हैं, ठीक है। इसमें विशेषण और कितने विशेष हैं, कितने विशेषण कितने विशेष हैं, जरा पहचानिए शब्दों में। सो दोस्तों, भले पहली चीज, उचित, महान, संयमित, ये सब विशेषण है। क्यों? क्योंकि ये संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बता रहा है कि महान लोग कैसे होते हैं, भले होते हैं, भले लोग, महान लोग, उचित और संयमित बर्ताव करते हैं, ठीक है। तो ये तो पहली चीज आपका विशेषण है। कौन कौन विशेषण है? भला, महान, उचित, संयमित। अब लोग और बर्ताव ये विशेष है। लोग और बर्ताव क्या हो जाएगा? विशेष, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से डी हो गया, चार विशेषण हो गए और दो विशेष हो गए, ठीक है। कोई समस्या, परेशानी, दुख दर्द तो बता सकते हो, और जिसमें लगे उसको विशेषण विशेष को पढ़ सकते हो, अच्छे से समझ भी सकते हो। मैं अभी ये pyq करा रहा हूँ, अगर आपको विशेषण विशेष पढ़ना है तो study for civil services में आर्या मैम का एक वीडियो है, अच्छे से उसको देख डालो, सब समझ आ जाएगा, ठीक है। चलिए तेरह में दोस्तों थोड़ा सा मिसप्रिंट है, मैं आपको करेक्ट करा देता हूँ। यह लड़की अच्छी गायिका है, ठीक है। उपयुक्त वाक्य में अच्छी शब्द किसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है, अधिक नहीं, अच्छी शब्द किसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है, गायिका की, लड़की की, यह की या किसी की नहीं, ठीक है, ज्यादा लोड नहीं लेने का। अच्छी किसका बता रहा है कि यह लड़की अच्छी गायिका है, तो किसकी विशेषता बता रहा है? गायिका ही की तो बता रहा है ना। जैसे पिछली बार क्वेश्चन करा था कि मेरी गाय दस लीटर दूध देती है, तो गाय दस लीटर दूध देती है ना, गाय की विशेषता है कि वो दस लीटर दे रही, ऐसे वो गायिका अच्छी है, ठीक है।
चलिए दोस्तों चौदह ट्राई करते हैं। विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण कौन सा है? ठीक है, विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं, सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक, संख्यावाचक या परिमाणवाचक। सबसे आसान है दोस्तों, ऑप्शन से ही आराम से पता कर सकते हो आप कौन सा है। तो दोस्तों पूज्य व्यक्ति विद्वान, विद्वान एक गुण हुआ ना, तो ये गुणवाचक विशेषण हुआ। कैसा हुआ? गुणवाचक विशेषण। चलिए पंद्रह ट्राई करिए। कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? ठीक, मतलब विशेष्य है। उत्कृष्ट, निकृष्ट, धृष्ट या विषाद, इनमें से कौन सा विशेषण नहीं है? ठीक है, वह एक उत्कृष्ट व्यक्ति है, वह एक निकृष्ट व्यक्ति है, वह एक धृष्ट व्यक्ति है या वह एक विषाद व्यक्ति है। कौन सा थोड़ा अलग लग रहा है, ऐसे पढ़ के देख लो। तो दोस्तों वह एक विषाद व्यक्ति है, ये विशेषण थोड़ी हुआ, संज्ञा सर्वनाम की विशेषता थोड़ी बता रहा है। उत्कृष्ट है, बड़ा अच्छा है यार, बड़ा धृष्ट है, बड़ा धूर्त है, ये विशेषण बता रहा है ना किसी इंसान की, तो ये तो विशेषण हुआ। विषाद विशेष है दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों जीभ का पर्यायवाची बताना है। जीभ चटोरी भी हमारी बहुत होती है, इसको एक से एक चीजें चाहिए। आजकल फूड ब्लॉगिंग तो देख ही रहा आप, बाबूजी का मसाला। <laughs> जीभ का पर्याय कौन सा होगा दोस्तों? वचन, रसना, ध्वनि, जीव। तो दोस्तों जीभ का जीवा, रसना, रसज्ञा, रसिका, ये सब होता है, यानी बी हो जाएगा, ठीक है। बाईसवां ट्राई करिए दोस्तों, कौन सा अही का पर्याय नहीं है? ठीक, अही का पर्याय कौन सा नहीं है बताना है। सो दोस्तों अही मतलब उरग, सरीसृप, पवनास, ये सब सांप के पर्यायवाची है। सिंदूर नहीं है, सिंधु हाथी होता है। क्या होता है सिंदूर? हाथी, गज, ये सब हाथी के होते हैं, ठीक है। और दोस्तों एक चीज़ और, कभी जैसे मैं टेस्ट ये बना रहा हूँ, ठीक है, एक क्वेश्चन कभी मुझसे छूट जाता है, पता नहीं एक बार छूट गया एक दो बार, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आप लोग कमेंट करने लगते हैं, बहुत परेशान हो जाते हैं, गलती हो जाती है यार, इंसान नहीं हूँ मैं भी। तो एक्चुअली मैं भी यूपीएससी के लिए ही प्रिपेयर कर रहा हूँ एक्चुअल में, ठीक है। तो ये मेरा डिजिटल में एडटेक में फ़र्स्ट टाइम है ऐसे, तो मैं ऑफलाइन में पढ़ा रहा हूँ कई बार से, तो थोड़ा रिकॉर्ड करने में हो जाती गलती। आई होप छोटा भाई समझ के आप मुझे माफ़ करेंगे। मैं बस चाहता हूँ अच्छे से अच्छी चीज़ें आपको प्रोवाइड करा सकूँ, अच्छी से अच्छी आपकी तैयारी हो, कोई लबड़ सबड़ नहीं, कोई बकैती नहीं कि पढ़ने आए हिस्ट्री पता चला विधायक बनाने लग गए हिस्ट्री के टीचर, है ना। तो ये सब नहीं, वो अलग चीज़ है। हमारा काम है कि अगर आप ऑनलाइन पढ़ने आए हैं तो सिर्फ पढ़ के जाइए मस्त, फिर आपको एंटरटेनमेंट करना है, फिर आप कुछ भी करिए, ठीक है। चलिए खैर सोलह ट्राई करिए दोस्तों, कौन सा शब्द विशेषण नहीं है ये बताना है। फिर से इसमें वही आ गया, तो सेंटेंस के फॉर्म में फ्रेम करा करो, पता चल जाएगा।
सेंटेंस बना लिया करो, वह एक सज्जन व्यक्ति है, वह एक दुर्जन व्यक्ति है, वह भला मानस है, वह सुकुमार है। तो देखो कुछ अलग सा फील हो रहा होगा एक सेंटेंस में, मुझे तो हो रहा है जैसे कि वह सुकुमार है, ये विशेषण थोड़ी हुआ भाई, ये विशेषता थोड़ी बता रहा है। सज्जन, दुर्जन, भला मानस, ये सब विशेषता बता रहा है, तो सी हो जाएगा। सत्रह ट्राई करिए दोस्तों, कौन सा शब्द विशेषण नहीं है, फिर कह रहा है, तो अगेन एक सेंटेंस बना लो, कोई कोई किसी भी तरह का बना लो, अडल्ट बनाना वो आप अपना मन में <laughs> बना लो, कैसा भी बनाओ, बट सेंटेंस देखो कौन सा वियर्ड लग रहा है। सो दोस्तों कर लिया होगा आपने। जी हाँ, इसमें तुम जो है ये विशेषण नहीं है, क्योंकि तुम किसी की विशेषता थोड़ी बता रहा है, तुम क्या तुम, है ना। तो आगामी, जैसे बोल रहे ना, आगामी चुनाव में, मतलब आने वाले चुनाव में, है ना, विशेषता बता रहा है। काला एक विशेषता है, शांत एक विशेषता है ना, तो ये तुम हो गया इसका जो विशेषण नहीं है। तेईस ट्राई करिए दोस्तों, नैसर्गिक का पर्याय क्या होगा, ठीक है, क्या होगा नैसर्गिक का पर्याय। सो दोस्तों नैसर्गिक का पर्याय कर लिया होगा आपने, प्राकृतिक होता है। क्या होता है? प्राकृतिक, ठीक है, जो नेचुरल होता है, नेचुरल है। चलिए चौबीस ट्राई करते हैं, कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, कौन सा नहीं है हाथ का पर्यायवाची, ये बताना है। कटी, वर्त्म, अणि या तीनों ही नहीं है। सो दोस्तों देखिए ये कंफ्यूज करने के लिए दिया है। कटी का मतलब होता है कमर, अणि का मतलब होता है आपका नोक, वर्त्म का मतलब होता है दोस्तों रास्ता, ठीक है। तो ये तीनों ही पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। चलिए दोस्तों अठारह ट्राई करिए, विशेष पहचानिए इसमें से कौन सा विशेष है, ठीक है। ललिता, सुंदर, लंबा या लघु। आसान है दोस्तों, बता सकते हो, पॉज करके कर के ट्राई करो और नंबर में बताते रहो, मतलब जोड़ते रहो कितने आ रहे हैं। फाइनल में बताओ ज़रूर क्या सबके पचास प्लस आ रहे हैं। विशेष दोस्तों देखिए इसमें ललिता जो है वो विशेष है, ठीक है, क्योंकि सुंदर, लंबा, लघु ये सब विशेषण है, क्योंकि ये भैया संज्ञा सरनाम की विशेषता बता रहे हैं कि वह सुंदर है, वह लंबा है, क्वेश्चन बड़े लघु हैं या लघु क्वेश्चन है, ठीक है, ललिता नहीं है, ठीक है। विशेष पद पहचानना है फिर से दोस्तों, उमा, कालिमा, मधुरा, मधुरिमा, महिमा, ठीक है, फिर से विशेष बताना है, उमा, कालिमा, मधुरिमा, महिमा। सेंटेंस फ्रेम करके देख लो। सो दोस्तों स्वैग वो स्कैम है इसमें आपके साथ कि चारों ही विशेष हैं, ठीक है। ये भी देखिए आपकी प्रैक्टिस के लिए करा गया, ठीक है, चाहते तो इसमें वो रख देती, पर आर्या मैम ने आपकी प्रैक्टिस के लिए तगड़े से टेस्ट प्रिपेयर करके दिए हैं, ठीक है, तो ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे तो कि आप भैया तुक्का तो नहीं मारोगे, नहीं उमा विशेषण है, चारों ही दोस्तों विशेष हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों पच्चीस ट्राई करते हैं, कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है ये बताना है, ठीक। कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? मरीचिमाली, <laughs> द्वैमातुर, पतंग या तरिणी, कौन सा सूर्य का पर्यायवाची नहीं है?
सो दोस्तों द्वैमातुर ये हमारे गणेश भगवान का पर्यायवाची है, ठीक है। बाकी पतंग, तरणी, मरीचिमाली ये सब सूर्य के पर्यायवाची हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा इसको, महत्वपूर्ण है ये काफी ज्यादा। चांदनी का पर्यायवाची कौन सा नहीं है दोस्तों? आसान है ये, ज्योत्सना, कौमुदी, शीतावल्लरी या राका। राका राका बताइए दोस्तों कौन सा चांदनी का पर्यायवाची नहीं है? जी हाँ दोस्तों, राका हम लोग कर भी चुके हैं, ये पूर्णिमा की रात को बोलते हैं, ठीक। ये चांदनी का पर्यायवाची नहीं है। बाकी ज्योत्सना, कौमुदी, शीतवल्लरी ये सब चांदनी के पर्यायवाची हैं। चलिए मेरे प्यारे समीक्षा अधिकारी भाई बीसवां ट्राई करिए। निम्नलिखित में विशेषण पद कौन सा है? ठीक, विशेषण बताना है। उपासना अभी कर चुके हो उपासना के बारे में, उद्वार, आलोचना या प्रथुल, इनमें से कौन सा विशेषण है? जी हाँ दोस्तों, इसमें प्रथुल जो है ये एक विशेषण है। प्रथुल क्या है? विशेषण। बाकी उपासना, उद्वार, आलोचना ये सब विशेष्य हैं, ठीक। चलो, कौन सा शब्द सरस्वती का पर्याय नहीं है? सत्ताईस में बताना है कौन सा नहीं है दोस्तों। इला, सिंधुआ, ठीक है, सिंधुआ नहीं सिंधुजा होना चाहिए, ब्रह्मवादिनी या भारती, ठीक है, सिंधुआ नहीं ये सिंधुजा है। सो दोस्तों सिंधुजा जो है ये माता लक्ष्मी का पर्यायवाची होता है, सिंधुजा, सिंधुआ नहीं, ठीक है। बाकी इला, ब्रह्मवादिनी, भारती ये सब माता सरस्वती के पर्याय हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा। सिंधुआ नहीं है, हालांकि सिंधुआ को सिंधुआ भी नहीं होना चाहिए, सिंधुजा माता लक्ष्मी का है, ये याद रखिएगा। दोस्तों अट्ठाईस नंबर, जनार्दन किसका पर्याय है? ठीक बताना है दोस्तों, जनार्दन, रघुनंदन, घनश्याम, नारायण या विष्णु का, किसका पर्याय है जनार्दन? बताइए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जनार्दन जो है देखिए ये घनश्याम और श्री कृष्ण के पर्याय ना, तो श्री कृष्ण के पर्याय इसमें कौन कौन से हैं? नारायण तो विष्णु भगवान का होता है, विष्णु खुद विष्णु है, तो जनार्दन का पर्याय दोस्तों घनश्याम है। कौन सा है? घनश्याम, ठीक है। उनतीस कह रहा है कौन सा समुद्र का पर्याय नहीं है? ठीक, नहीं है कह रहा है, पयोधि, अर्णव, वारिद या पारावार। बताइए दोस्तों कौन सा नहीं है? पयोधि, अर्णव, वारिद या पारावार। कर लिया होगा दोस्तों मुझे लगता है आपने। जी हाँ, वारिद दोस्तों जो है ये पर्याय है बादल का, ठीक है, ये समुद्र का पर्याय नहीं है, बाकी तो तीनों सही हैं, याद रखिएगा महत्वपूर्ण है समुद्र का भी पर्याय और वारिद का भी। चलिए तीस नंबर दोस्तों ट्राई करिए। तीस में कह रहा है शिव का पर्याय इसमें से कौन सा है, ये बताना है। शशंक, पिनाकी, विबुध या मनमय। बताइए दोस्तों।
जय दोस्तों, तो पिनाकी शंकर भगवान का दूसरा नाम भी है, तो पिनाकी शिव का पर्याय है, ठीक है, पता होगा नीलकंठ, पिनाकी, रुद्र, पशुपति, बहुत सारे महादेव के पर्यायवाची, ठीक है, तो पिनाकी हो जाएगा। अनुरक्त का विलोम बताना है दोस्तों, विलोम शब्द स्टार्ट हो गया। अनुरक्त का विलोम क्या होगा? बहुत आसान होता है, अनुरक्त का, जी हाँ, अनुरक्त का विरक्त हो जाएगा, बिल्कुल सही, सी हो जाएगा। सापेक्ष का विलोम क्या होगा दोस्तों? सापेक्ष का निष्पक्ष, निरपेक्ष, आपेक्ष या असापेक्ष। देखो सापेक्ष का निरपेक्ष, सापेक्ष का निरपेक्ष, ठीक, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। सैंतीस का दोस्तों विग्रह का विलोम क्या होगा? बहुत ही लड्डू है ये। विग्रह का विलोम क्या होगा दोस्तों? जी हाँ, विग्रह का विलोम दोस्तों आग्रह हो जाएगा, ठीक है। विलोम सबसे आसान होते हैं, आप देखिए सही हो रहे हैं कि नहीं आपके। चलिए दोस्तों इकतीस नंबर, अज्ञ का विलोम नहीं है कह रहा है, कौन सा नहीं है अज्ञ का विलोम? प्रबुद्ध, अनभिज्ञ, अभिज्ञ या प्रज्ञ, ठीक। विलोम होता है उल्टा, ठीक है, ये बताना है। जी दोस्तों, अज्ञ का जो है अनभिज्ञ नहीं होगा, ठीक है, बाकी प्रबुद्ध, अभिज्ञ, प्रज्ञ ये सब अज्ञ के विलोम होंगे, क्योंकि अज्ञ का मतलब ही होता है क्या, डब्बा आदमी, एकदम निकम्मा, मतलब जिसको किसी चीज की जानकारी ना हो। प्रज्ञ हो गया जिसको हो, है ना, प्रबुद्ध भी यही हो गया, अभिज्ञ भी यही हो गया, अनभिज्ञ तो वैसे ही गधा हुआ, तो तो सेम हो गया, ठीक है। चलिए यही बत्तीस में पूछ लिया गया फिर से आपको, अभिज्ञ का विलोम बताना है आपको, बहुत आसान है ये तो, जी हाँ अभी ऊपर कर लिया, अभिज्ञ का क्या हो जाएगा, अज्ञ हो जाएगा, ठीक है। अड़तीस बताइए दोस्तों, कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है इनमें से, कौन सा विलोम त्रुटिपूर्ण है ये बताना है। जैसे देखिए अपेक्षा का उपेक्षा, अग्रह का अनुज, उन्नत का अवगत, आदान का प्रदान, ठीक है। इसमें से दोस्तों दो इसमें गलत है, पहले ही हिंट दे दे रहा हूं मैं आपको, दो पहचानने होंगे आपको इसमें, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए अग्रह नहीं होता है, अग्रज का विलोम अनुज होता है, ठीक है, अग्रज का अनुज, और उन्नत का अवगत नहीं होता, उन्नत का अवनत होता है, ठीक है। दो गलत है, कोई दिक्कत नहीं है, दो पहचानने हैं, ठीक है, अग्रज, अनुज, उन्नत, अवनत, ठीक है। यथार्थ का विलोम बताइए दोस्तों, बहुत ही लड्डू है ये भी। यथार्थ का विलोम क्या होता है दोस्तों? दोस्तों यथार्थ का कल्पना या आदर्श दोनों ही ठीक है, ठीक है, कल्पना इसमें है नहीं तो आदर्श बिल्कुल ठीक होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए कृतज्ञ का विलोम क्या होगा दोस्तों ये बताना है। चलिए तैतीस में कृतज्ञ का बताइए, अकृतज्ञ, संवेदनहीन या कृतज्ञ या जड़। जी हाँ दोस्तों तैतीस में कृतज्ञ का विलोम हो जाएगा कृतज्ञ, कृतज्ञ का क्या होता है कृतज्ञ, ठीक है। चौंतीस बताइए दोस्तों, संकीर्ण का विलोम क्या होगा? संकीर्ण का संक्षेप, विस्तार, विकीर्ण या विस्तीर्ण।
क्या होगा संकीर्ण का विलोम शब्द? तो दोस्तों, संकीर्ण का विकीर्ण होता है। क्या होता है? विकीर्ण। चौंतीस का सी हो जाएगा। चलिए दोस्तों, चालीस ट्राई करिए। साधु का विलोम शब्द बताना है किसका? साधु का विलोम शब्द। तो दोस्तों, साधु का क्या होता है? असाधु भी होता है, दुर्जन भी होता है, दोनों ही विलोम सही है, असाधु भी और दुर्जन भी। चलिए दोस्तों, इकतालीस में कह रहा है किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है, ठीक है, शुद्ध नहीं अशुद्ध है, एडिट कर दिया मैंने। किसकी अशुद्ध है, कौन इनमें से गलत लिखा है? लंगड़ा, बुझक्कड़, कोणार्क या भुक्खड़? कौन सा इसमें से गलत लिखा है दोस्तों, ये बताइए, अशुद्ध कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, डी बिल्कुल गलत है, खा नहीं होना चाहिए, भुक्खड़ होता है ना, आपने सुना ना, क और खा, बस खा की जगह का होना चाहिए, भुक्खड़ हो जाएगा। चलिए दोस्तों, बयालीस में फिर से बताना है कौन सा इसमें से अशुद्ध है, ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा, दो अशुद्ध हैं इनमें से, ठीक, पहले ही हिंट दे रहा हूँ, दो अशुद्ध पहचानने हैं, ठीक है, पहचानिए दोस्तों। तो दोस्तों इसका बी और डी गलत है, छिंद्रान्वेषी नहीं होता है और अंतर चेतना नहीं होता है, इसको सही छिंद्रान्वेषी लिखेंगे, शास्य षटकोण वाला लगना चाहिए, और अंतर चेतना नहीं होता, अंतश्चेतना होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों, तैतालीस में कौन सा वाक्य शुद्ध है ये बताना है, ठीक है। आपका शासन संबंधी कार्य अधिक विख्यातपूर्ण है, ठीक। दूसरा, आपको भूमि भवन वाहन का अभिनव सुख की प्राप्ति होगी, यह समाचार देश भर में तुरंत फैल गया। तुम्हें कल कुछ हो जाए तो मैं कहीं का नहीं रहूंगा, ठीक है। इनमें से कौन सा शुद्ध है? बहुत आसान है दोस्तों, फिर से एक बार पढ़ो, त्रुटियां मिल जाएंगी आपको। दोस्तों इसका डी बिल्कुल शुद्ध वाक्य है कि तुम्हें कल को कुछ हो जाए तो मैं कहीं का नहीं रहूंगा, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। पहला होना चाहिए था आपका शासकीय कार्य प्रसिद्ध है, ठीक है, आपका शासन संबंधी कार्य नहीं होता, आपका शासकीय कार्य होता है। आपको भूमि वाहन में जो करेक्ट होना चाहिए, आपको भूमि भवन वाहन के अभिनव सुख की प्राप्ति होगी, ये होना चाहिए था सही। यह समाचार देश में तुरंत फैल गया, ये सही होना चाहिए, देश भर में तुरंत फैल गया नहीं होता है, यह समाचार देश में तुरंत फैल गया, देश भर नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए उनचास ट्राई करिए दोस्तों, शुद्ध शब्द पहचानना इनमें से कौन सा शुद्ध है, चारों में से कौन सा एकदम सही लिखा हुआ है। तो दोस्तों जी हाँ, दुर्निर्वार जो है पढ़ने में तो आपको सब दुर्निर्वार ही लगेंगे, पर जो करेक्ट स्पेलिंग होनी चाहिए, करेक्ट वर्तनी होनी चाहिए, वो डी है, ठीक है दोस्तों, दुर्निवार। इसलिए माइंड में पिक्चर जरूर बनाइए शब्दों की, पिक्टोग्राफिक इमेज जरूर होनी चाहिए। चलिए पचास ट्राई करिए, डाकुओं का डैश गांव में घुस गया, ठीक है, डाकुओं का क्या होता है? बेड़ा, जत्था, दल या काफिला। बहुत आसान है दोस्तों, डाकुओं का क्या होता है? जी हाँ, डाकुओं का दल होता है दोस्तों, ठीक है। काफिला तो नेताओं का होता है, जो अच्छे नेता चलते हैं उनका काफिला होता है। दल जो होता है डाकुओं का दल होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। चलिए दोस्तों चौवन ट्राई करिए, इनमें से बताना है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, ठीक है, किसकी वर्तनी एकदम सही लिखी हुई है, बताइए दोस्तों। जाज्वल्यमान, विद्युत ज्योति, मनः कामना या राशब। जी हाँ दोस्तों, राशब, मनाकामना, विद्युत ज्योति, जाज्वल्यमान, बताइए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, मनाकामना बिल्कुल सही लिखा हुआ है, बाकी विद्युत ज्योति, जाज्वल्यमान, राशब, इसको इस तरह से लिखना चाहिए था, ठीक है, बाकी सी सही ऑप्शन है। ऐसे ही 45 में दोस्तों रटा होगा यार ये तो, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है इनमें से? जी हाँ दोस्तों, कवयित्री बिल्कुल सही लिखा है, कवयित्री बिल्कुल सही लिखा है। चलो इक्यावन ट्राई करिए दोस्तों, हाथी के केशवहीन मस्तक के समान खलवाट, ठीक है, हाथी के केशवहीन समान खलवाट। तो दोस्तों खाटू श्याम बाबा का भी बहुत चल रहा है इसमें, उन्हीं के नाम पे है ये, बर्बरीक बोलते हैं दोस्तों, जो हाथी के केशवहीन मस्तक के समान खलवाट हो उसको बर्बरीक बोलते हैं। जैसे खाटू श्याम जी की मूर्ति देखी होगी आपने, ठीक है, बाबा श्याम की कृपा सब पे बनी रहे भैया, सबका सिलेक्शन हो। चलिए मध्य रात्रि का समय बताना है दोस्तों, क्या कहते हैं इसको, जो मध्य रात्रि का समय होता है? शर्वरी, यामा, निशीथ या विभावरी। सो मेरे प्यारे भाई, मध्य रात्रि का जो समय होता है उसको निशीथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? निशीथ बोलते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों छियालीस में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पहचानना है। देखते हैं आपने कितनी अच्छी सी तैयारी करी है हिंदी की। सो दोस्तों शुश्रूषा, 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 पढ़ने में सभी शुश्रूषा हैं। सैलमोन भाई, सैलमोन भाई सबके डुप्लीकेट है दोस्तों, कोई सही नहीं है, सब डुप्लीकेट है। शुश्रूषा असली में ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। ये आपको चेक करने के लिए ऐसे टेस्ट बनाए जा रहे हैं, ज़रूरी नहीं है चारों सही मिलेंगे, ठीक है। तो पहचानिए दोस्तों, अपने माइंड को तेज करिए, पिक्टोग्राफिक इमेज को अच्छा करिए। चलो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पहचानिए दोस्तों, इसमें सैंतालीस में कौन सा सही है, ज़रा दिमाग पे जोर डालिए। ईर्ष्या को कैसे लिखा जाता है? जी हाँ, तो ईर्ष्या को दोस्तों ऐसे लिखते हैं, ऑप्शन डी जैसे लिखा है, बिल्कुल करेक्ट है। तिरपन ट्राई करिए दोस्तों, जिसके पास कुछ ना हो उसको क्या बोलते हैं? एकदम फंटर आदमी, जिसके पास कुछ ना हो, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाएंगे, अकिंचन बोलते हैं जिसको, ठीक है। जिसके पास कुछ नहीं होता उसको आकिंचन नहीं होता है, हालांकि अकिंचन होता है, छोटा आ और किंचन, ठीक है, अकिंचन। चौवन कह रहा है जिसका कोई भौतिक आवास ना हो उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों जिसका कोई भौतिक आवास ना हो उसको क्या कहते हैं? अनिकेतन। क्या कहते हैं दोस्तों उसको? अनिकेतन, ठीक है, याद रखिएगा इसको।
चलिए दोस्तों, अड़तालीस ट्राई करिए। कौन सा इसमें से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है ये बताना है, ठीक है। कौन सा गलत लिखा हुआ है? उल्लंघन, मौली, कैलाश या वत्सल। छोटा सा एरर है, पहचानने में बहुत दिक्कत आती है लोगों को। जी हाँ दोस्तों, कैलाश जो है ये श नहीं लगता है, इसमें सा लगता है, ठीक है। कैलाश गलत लिखा हुआ है। चलो पचपन ट्राई करो दोस्तों। पचपन बताना है, जिसे माता ने पेट पर रस्सी बांधकर रोका हो उसको क्या बोलते हैं? जिसे माता ने पेट पर रस्सी बांधकर रोका हो, ठीक है दोस्तों, उसको दामोदर कहते हैं। क्या कहते हैं? दामोदर, है ना। पेट में रस्सी बांध देते हैं, दामोदर, ठीक है ना। आपने वो भी देखा होगा, किसको? गणेश जी को, ठीक है, दामोदर। चलिए दोस्तों 56 ट्राई करिए। हवन में जलने वाली लकड़ी को क्या कहते हैं? जो कि हवन में ओम फट स्वाहा लकड़ी लगाई जाती है, उस लकड़ी को किस नाम से जाना जाता है? क्या आहुति कहते हैं, वन काष्ठ, समिधा या काष्ठ की? तो दोस्तों जो लकड़ियां हवन में यूज होती हैं उसको समिधा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? समिधा, ठीक है। कानिन पढ़ चुके हो एक टेस्ट में और मैंने पूछा था, कानिन शब्द का सही अर्थ क्या होता है? तो जो कन्या से उत्पन्न पुत्र होता है उसको कानिन बोलते हैं, ठीक है। कन्या से मतलब समझे ना, जो बालिक बालिका मतलब 18 प्लस ना हुई हो, ठीक है, उसको कानिन बोलते हैं। अट्ठावन दोस्तों कह रहा है पेट की आग को क्या कहते हैं, ये बताना है। पेट की आग को, पेट में आग लगी पड़ी है ना, क्या उसको जठार अग्नि बोलते हैं दोस्तों। पेट की आग को क्या कहते हैं? जठार अग्नि, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ये पूछ सकता है। उनसठ में दोस्तों कह रहा है समुद्र की के मध्य जलती ज्वाला को क्या कहा जाता है? ठीक है, समुद्र के मध्य जो ज्वाला जलती है उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों समुद्र के बीच में जो आग जलती है उसको सुवाड अग्नि बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सुवाड अग्नि, ठीक है, ऑप्शन सी इज करेक्ट होगा। रंगमंच में पर्दे के पीछे के स्थान को क्या कहते हैं दोस्तों? ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, कई लोगों को नहीं पता होगा। ये रंगमंच में जो पर्दे के पीछे का स्थान होता है उसको नेपथ्य बोला जाता है। क्या कहते हैं? नेपथ्य, यानी ऑप्शन बी हो जाए। टाई टाई फिश खत्म हो गया दोस्तों। कैसा लगा टेस्ट कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। और दोस्तों कोई प्रॉब्लम समस्या है कमेंट में पूछ सकते हो। चलिए खाना खाइए, मौज करिए।